हरियाणा के कैबिनेट मंत्री अनिल विज की ओर से हरियाणा सचिवालय में कार्यभार संभाल लिया गया है। इस दौरान अनिल विज ने कहा कि कांग्रेस की ओर से भ्रम फैलाया गया था कि बीजेपी के खिलाफ सत्ता विरोधी लहर चल रही है और बीजेपी दलित विरोधी है, लेकिन जनता ने बीजेपी को जिताकर कांग्रेस को मुंह तोड़ जवाब दिया है। वहीं अनिल विज का कहना है कि उन्हें किसी भी बड़े मंत्रालय की कोई आस नहीं है और ना ही कभी कोई इच्छा रखी। जो भी मंत्रालय उन्हें दिया जाएगा उसे संभालने के लिए वो पूरी तरह से तैयार हैं। Network 10 संवाददाता ने अनिल विज से खास बातचीत भी की, सुनिए।
रहेंगे और ऐतिहासिक जीत जो भारतीय जनता पार्टी की हुई है, इतिहास रचा है हरियाणा में।
देखिए, ये जो तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार प्रदेश में आई है, ये एक इतिहास रचा गया प्रदेश के लिए भी, देश के लिए भी और देश की राजनीति के लिए भी। अब से पहले नकारात्मकता के आधार पर सरकारें आया करती थी। एक सरकार ने गलत काम किया, उसको उठाया, दूसरी आ गई, फिर उसने आगे गलत काम किया, तो वो चलता रहता था। ये पहली बार है कि प्रो इनकम्बेंसी, हमारे मित्र जो विपक्ष के हैं वो कई के फुट उछल के कहते थे कि जी anti incumbency, anti incumbency, anti incumbency, कहां गई एंटी इनकम्बेंसी? उनको जनता की पल्स ही नहीं पता। पल्स तो हम जानते हैं क्योंकि हम लोगों के बीच में बैठते हैं, और मैंने इस 100 दिन के कंपेन के हर लम्हे पर मैंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी तीसरी बार हरियाणा में पूर्ण बहुमत के साथ बिना किसी के सहयोग के सरकार बनाएगी। आप मेरे सारे वक्तव्य निकाल कर देख
आप ऐसे नेता हैं जो सबसे ज्यादा बार जीते हैं सर, और पिछले मंत्रालय की अगर बात करें तो बड़ा बड़ा मंत्रालय आपके पास था गृह विभाग, इस बार भी चाहते हैं इच्छुक उसी।
लो। देखिए, अनिल विज ऐसी चीज है, मेरा ख्याल है उसको काफी लोग अब तक समझ चुके हैं कि जो चाहता कुछ नहीं है, जिसने कभी चाहा नहीं है, उसको जो दायित्व मिलता है उसको वो करता है। हमारे लिए कोई महत्वपूर्ण नहीं है कि कौन सा विभाग मिले, कौन सा नाम मिले। इस जो इसके अंदर जो दिमाग रखा हुआ है उसमें वो चीज कभी आती नहीं है। मैं पार्टी का कार्यकर्ता हूं, मैं एमएलए हूं, मैं मंत्री हूं, मुझे सारे प्रदेश के सभी लोगों की, सभी विभागों के काम कर रहे हैं। हमने तो सारे प्रदेश से लोगों की सेवा करनी है, इसलिए वो चीजें मेरे दिमाग में नहीं आती हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। अनिल विज को आपने सुना जो कि हरियाणा कैबिनेट मंत्री बन चुके हैं और एक ऐसे नेता हैं जो हरियाणा में सबसे ज्यादा बार चुनाव जीते हैं, और इनका कहना है कि भले ही पिछली बार इनके पास गृह मंत्रालय था, अब की बार चाहे जो भी मंत्रालय हो उससे उन्हें कोई ऐतराज नहीं है। कैमरामैन विकास के साथ Network10 के लिए chandigarh से ईशा ठाकुर।